हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel education person पर। तो दोस्तों आज हम फिर हाजिर हो गए हैं एक नई वीडियो के साथ में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सीआरपीएफ पैरामेडिकल स्टाफ tradesman के housekeeping tools के बारे में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको हाउसकीपिंग में जितने भी टूल्स होते हैं उनका इस्तेमाल आपको कैसे और कहां पर और कब करना है, इन सभी टॉपिक्स पर आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो दोस्तों बने रहिए वीडियो के साथ में। मैंने इससे पहले भी एक वीडियो अपलोड कराई है जिसमें आपको हाउसकीपिंग से रिलेटेड सभी टूल्स के नाम आपको बताए हैं जो आपके ट्रेड टेस्ट में बहुत ही हेल्प करने वाले हैं। अगर जिस भी स्टूडेंट ने उस वीडियो को अभी तक नहीं देखा है तो उस वीडियो को भी वो एक बार देख लीजिए, वो उस वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जो भी स्टूडेंट अभी हमारे यूट्यूब चैनल education person पर नए आए हैं वो सभी स्टूडेंट्स हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा लें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो में। तो आज की वीडियो में क्या है, आज की वीडियो में जो हमारे हाउसकीपिंग सफाई कर्मचारी जो होते हैं उनके जितने भी टूल्स होते हैं उनकी डिटेल्स के बारे में हम हम बात करेंगे, कैसे उनको यूज करना है, कब आपको यूज करना है। ये सभी क्वेश्चन आपके ट्रेड टेस्ट में आपसे पूछे जाएंगे। तो ये वीडियो आपकी ट्रेड टेस्ट के लिए बहुत ही हेल्पफुल और महत्वपूर्ण वीडियो रहने वाली है। तो चलते हैं अपने डायरेक्ट टूल्स की तरफ। तो देख लेते हैं, सबसे पहला टूल है दोस्तों हमारा कौन सा, कॉटन फ्लोर क्लीनिंग मॉप। क्या है ये? कॉटन फ्लोर क्लीनिंग मॉप ये होता है दोस्तों। क्या है ये, आप देख सकते हो, इसे कॉटन फ्लोर मतलब कि सफाई पोछा या फिर हाथ का पोछा इसे बोलते हैं। और इस पोछे का इस्तेमाल किसी भी फर्श पर पोछा लगाने के लिए कर सकते हैं। क्या है दोस्तों, आपके सामने एक फ़ोटो दिया गया है, इसके बारे में पूरी डिटेल भी आपको दी गई है, तो आसानी से आप इस वीडियो को एक बार लास्ट तक ज़रूर देखें। सभी टूल से रिलेटेड जो भी आपको कन्फ्यूजन है, सफाई कर्मचारी जो वाले सफाई कर्मचारी वाले जो भी स्टूडेंट हैं, जितने भी टूल्स हैं सभी टूल्स से रिलेटेड सभी कन्फ्यूजन इस वीडियो में दूर होंगी। तो पहला क्या है, पहला हमने बता दिया है कॉटन फ्लोर क्लीनिंग मॉप, मतलब कि क्लीनिंग मॉप क्या है, ये सफाई का पोछा होता है, ये एक सफाई का पोछा होता है और इस इसका इस्तेमाल फर्श पर पोछा लगाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है और हाथ से इसका इस्तेमाल किया जाता है। किससे? हाथ से पोछा लगाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों हमारा वेटिंग मॉप, मतलब कि गीला पोछा, sorry wet mop. Wet mop क्या है, यह होता है गीला पोछा। गीला पोछा दोस्तों आप देख सकते हो, वेट मॉप गीला पोछा, इसे क्या बोलते हैं, इसे वेट मॉप मतलब कि गीला पोछा बोलते हैं। वेट मॉप चार प्रकार के होते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ दो प्रकार के वेट मॉप का इस्तेमाल ही ज़्यादातर किया जाता है। क्या दिया गया दोस्तों, इसमें साफ साफ दिया गया है, जो हमारे वेट मॉप होते हैं दोस्तों ये चार प्रकार के होते हैं। कौन कौन से हैं आप देख सकते हो, red, yellow, blue and green. But most of क्या है, दो प्रकार, दो प्रकार के दो प्रकार के वेट मॉप मतलब कि गीले पोछे जो होते हैं, सबसे ज़्यादा दो प्रकार के पोछे का ही इस्तेमाल किया जाता है। बट ये होते कितने हैं? ये होते चार प्रकार के हैं, बट मोस्ट ऑफ दो प्रकार के ही पोछे का इस्तेमाल हम करते हैं। कौन-कौन से पोछे का इस्तेमाल ज़्यादातर किया जाता है वो हम आगे बताएंगे। देखते हैं नेक्स्ट हमारा सबसे पहला है ब्लू वेट मॉप। मतलब कौन सा ब्लू, मतलब कि नीला, नीला पोछा, याद रखना है नीला पोछा। नीला पोछा क्या है? ब्लू वेट मॉप, नीले पोछे, सॉरी नीले गीले पोछे का इस्तेमाल किसी भी फ्लोर की सफाई करने या फिर पोछा मोपिंग लगाने के लिए कर सकते हैं। मतलब क्या बोला गया है इसमें, साफ-साफ बताया गया है जो हमारा नीले कलर का मोप होता है, नीला वेट मोप होता है, उसका इस्तेमाल हम किसी भी फ्लोर की सफाई करने के लिए इस्तेमाल में लाते हैं। याद रखना है किसमें, ब्लू वेट का मोप, ब्लू वेट मोप का इस्तेमाल फ्लोर, किसका, फ्लोर की सफाई के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट हो जाएगा दोस्तों हमारा red wet mop. Red mop, red wet mop मतलब कि लाल गीला पोछा। लाल जो पोछा हमारा, इसका इस्तेमाल कहाँ किया जाएगा? साफ साफ दिया गया है, लाल गीले पोछे का इस्तेमाल टॉयलेट और बाथरूम की सफाई करने में, पोछा या फिर पोछा लगाने में इसका इस्तेमाल किया जाता है। किसका? जो हमारा लाल कलर का होता है, लाल कलर का वेट मोप होता है, उसका इस्तेमाल मोस्ट ऑफ कहाँ पर, टॉयलेट या फिर बाथरूम में सफाई करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। याद रखना है, ब्लू वेट मॉप का इस्तेमाल फ्लोर क्लीनिंग के लिए और रेड वेट मॉप जो उसका इस्तेमाल टॉयलेट या फिर बाथरूम की साफ सफाई के लिए किया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रख के चलना है। यहाँ से आपके ट्रेड टेस्ट में क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। देखते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट टूल आ जाएगा दोस्तों हमारा ड्राई मॉप, मतलब कि सूखा पोछा। ड्राई मॉप क्या है देख लेते हैं। ड्राई मॉप को डस्ट मॉप या फिर फ्लोर डस्ट मॉप या के नाम से भी जाना जाता है। याद रखना है, जो हमारा ड्राई मॉप हो, ड्राई मॉप है, इसको ड्राई मॉप या फिर फ्लोर डस्ट मॉप के नाम से भी इसको जाना जाता है, के नाम से जाना। और इसका इस्तेमाल सभी फ्लोर की से धूल, मिट्टी, कूड़ा कचरा आदि को साफ करने के लिए किया जाता है। किसका? ये आपके सामने फोटो दिया गया है। ये क्या है? ये ड्राई मॉप, या तो इसे ड्राई मॉप बोल सकते हो दोस्तों आप, जिसका इमेज आपके सामने है, या तो इसे ड्राई मॉप बोल सकते हो या आप इसे फ्लोर डस्ट मॉप भी बोल सकते हो। और इसका जो इस्तेमाल किया जाता है वो फ्लोर मतलब जो फर्श होता है हमारा, फ्लोर से धूल, मिट्टी, कूड़ा कचरा आदि की साफ सफाई करने के लिए इसका इस्तेमाल किया, किया जाता है। क्यों किया जाता है? क्योंकि दोस्तों जो हमारी देखो एक होती है फूल झाड़ू, फूल झाड़ू का इस्तेमाल कहाँ किया जाएगा? जैसे रूम वगैरह हो गए, छोटे स्थानों पर हम फूल झाड़ू का इस्तेमाल कर सकते हैं। जब हमारा बात आती है फ्लोर वगैरह की, फ्लोर जो होते हैं वो फ्लोर होते हैं बड़े, तो उस टाइम पर हमें ड्राई मॉप या फिर डस्ट मॉप का ही इस्तेमाल करना होता है। इसका इस्तेमाल साफ सफाई, कूड़ा कचरा हटाने के लिए किया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा Bucket floor cleaning mop most important है दोस्तों सफाई कर्मचारी वाले स्टूडेंट के लिए। क्या है ये? बकेट फ्लोर क्लीनिंग मॉप, याद रखना इसका नाम है बकेट फ्लोर क्लीनिंग मॉप। इसके बारे में जान लेते हैं। तो देख सकते हो, इसे घर पर और ऑफिस में सफाई के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसमें एक बकेट मोप को भिगोने के लिए और दूसरी उसे ड्रेन करने के लिए होती है। दोस्तों आपको साफ साफ बताया गया है, एक तो होता है जो हमारा ये बकेट दिया गया है, इसमें तो हमारा होता है क्लीनिंग वाटर, जो हमारा केमिकल वाला पोछा लगाने का पानी होता है जिसमें केमिकल मिला होता है, उसमें तो वाटर भर दिया जाता है। उसमें वाटर भरने के बाद ये हमारा हो जाएगा वेट मॉप। वेट मॉप को पहले इसमें डाला जाएगा, उसके बाद में इसमें ड्रेन किया जाएगा। ड्रेन मतलब कि घुमाया जाएगा। ये कुछ हल्के पानी इसमें से जब ज़्यादा वाटर पानी आ जाता है तो ये उसको सोख लेता है, कम वाटर कर देता है। ये इसमें बताया गया है, साफ साफ पढ़ लेना है। मतलब कि इसे घर और ऑफिस में सफाई के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसमें एक बकेट मॉप को भिगोने के लिए तो दूसरी उसे ड्रेन करने के लिए है। इसकी मदद से इसकी मदद से होली त्यौहार गंदगी हुई फर्श भी आसानी से साफ हो जाती है और आपको ज़्यादा भी मेहनत करनी नहीं पड़ती है। साफ साफ बोला गया दोस्तों, किसका, जो हमारा बकेट क्लीनिंग मॉप है, इसका इस्तेमाल हम गंदगी को साफ़ करने के लिए, दाग धब्बों को छुड़ाने के लिए एवं मोपिंग करने के लिए कर सकते हैं। और इसको इस्तेमाल कैसे करना है, इस्तेमाल करने का तरीका भी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आपको इसमें ये बकेट दिख रहा है, इसमें क्लीनिंग वाटर भरना है। जो हमारा केमिकल वाला पोछा लगाने वाला पानी होगा इसमें भरा होगा। उसके बाद में दूसरे नंबर पर आता है मोप, इसको दूसरे नंबर पर लेंगे, इसमें डुबोना है। क्या करना है, इसमें इसको डुबोना है। डुबोनों के डुबोने के बाद में फिर मोप को तीसरे नंबर पर लेना है ड्रेन में। किसमें, ड्रेन में। ये तीसरे नंबर पर आएगा, ये पहला नंबर हो गया, दूसरा नंबर, ये तीसरा नंबर। फिर इसको करना है ड्रेन। ड्रेन करने के बाद में आप किसी भी फर्श पर फिर इसको पोछा लगाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट है सफाई कर्मचारी वाले स्टूडेंट के लिए। देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक। नेक्स्ट आता है दोस्तों हमारा फ्लोर वाइपर। क्या फ्लोर वाइपर के बारे में तो अधिकतर सभी को पता होना चाहिए, तो देख लेते हैं इसके बारे में भी पढ़ लेते हैं क्या है ये। जब भी फर्श पर पानी गिर जाता है तो हम फ्लोर वाइपर का इस्तेमाल पानी को हटाने के लिए करते हैं। इतना ही नहीं, कभी-कभी साफ सफाई के लिए हमें खुद भी फर्श पर पानी गिराना पड़ता है और उसके बाद फर्श की सफाई करने के लिए वाइपर का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों आपको फ़ोटो में दिख रहा होगा, इसका नाम क्या है, इसे बोलते हैं फ्लोर वाइपर। और इसका इस्तेमाल कहाँ किया जाता है, इसका इस्तेमाल पानी को हटाने के लिए या फिर पानी को साफ करने के लिए, फ्लोर से पानी हटाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल है दोस्तों हमारा क्लीनिंग स्प्रे बोतल। मोस्ट इंपोर्टेंट है ये, याद में रखना है। क्या, क्लीनिंग स्प्रे बोतल। देख लेते हैं, इसे रसायन मतलब कि क्लीनिंग रसायन मतलब कि केमिकल, इसे केमिकल स्प्रे बोतल बोलते हैं। और ये बोतल अलग-अलग साइज़ में उपलब्ध होती हैं, जैसे कि 350 एम एल से 550 एम एल तक ये इसके साइज़ में उपलब्ध होती है। और इस बोतल का इस्तेमाल सभी सफाई कर्मचारी सफाई रसायन मतलब कि हाउसकीपिंग जो केमिकल्स होते हैं उनको डालकर स्प्रे करके सफाई करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। किसके लिए? जो भी सफाई कर्मचारी होते हैं इस बोतल में हाउसकीपिंग मतलब केमिकल्स जो होते हैं, केमिकल को डाल के बोतल में स्प्रे करने के बाद उस पर सफाई करने में इसकी हेल्प लेते हैं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखना हाउसकीपिंग स्प्रे बोतल। देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल है दोस्तों हमारा डस्ट पेन। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। डस्ट पेन क्या है तो अब मैंने बता मैं बता देता हूँ। इसे डस्ट पेन बोलते हैं और डस्ट पेन का उपयोग कूड़ा कचरा उठाने के लिए किया जाता है। लेकिन इस डस्ट पेन से कूड़ा उठाने के लिए सफाई कर्मचारी को नीचे झुकना पड़ता है। क्या है ये? ये आपको दिखाई दे रहा होगा फोटो में, इसका नाम है दोस्तों डस्ट पेन। ये डस्ट पेन है। अगर जब हम साफ सफाई करते हैं, जो भी हमारे धूल मिट्टी जो भी कूड़ा कचरा होता है इकट्ठा हो जाता है, तो उसके बाद में हम इस डस्ट पेन को हाथ में लेकर ब्रश के माध्यम से उस कूड़े कचरे को इसमें भर देते हैं, कूड़े कचरे को इसमें एकत्रित कर देंगे। बट इसमें क्या होगा, इसमें हमें झुकना होगा कूड़े कचरे को उठाने के लिए, क्योंकि ये छोटा है इसीलिए बैठकर या फिर झुक करके वो कूड़ा कचरा हमें उठाना होगा। याद रखना डस्ट पेन मोस्ट इंपोर्टेंट है। देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट टूल आता है दोस्तों लॉबी डस्ट पेन। जो दोस्तों मैं अभी बताया था डस्ट पेन, डस्ट पेन भी हमारे दो प्रकार के होते हैं, मैं बताना भूल गया। डस्ट पेन दो प्रकार के होते हैं, एक तो मैंने बता दिया आपको पीछे डस्ट पेन हो गया, एक तो ये हो गया डस्ट पेन और दूसरा हो गया हमारा ये lobby dust pan. Lobby dust pan क्या है, देखो डस्ट पेन में तो हमें या तो बैठकर कूड़ा भरना पड़ता है और या फिर हमें नीचे झुक करके उसमें कूड़ा भरना पड़ता है। अब बात कर लेते हैं हम लॉबी डस्ट पेन की। लॉबी डस्ट पेन है क्या? इसे लॉबी डस्ट पेन बोलते हैं और लॉबी डस्ट पेन का उपयोग भी कूड़ा कचरा उठाने के लिए ही किया जाता है। लेकिन इस लॉबी डस्ट पेन से कूड़ा उठाने के लिए कर्मचारी को नीचे नहीं झुकना पड़ता है। लॉबी डस्ट पेन से सफाई कर्मचारी सीधा खड़ा होकर ही कूड़े कचरे को लॉबी, लॉबी डस्ट पेन में भर सकता है। दोस्तों आप इसे देख सकते हो, ये लॉबी डस्ट पेन हो गया, ये उसका ब्रश हो गया। ये तो डस्ट पेन है, ये ब्रश है, याद रखना है। इसे क्या होगा, जो सफाई कर्मचारी है आराम से खड़े होकर ही अपने कूड़े कचरे को भर सकता है, क्योंकि इसमें एक स्टिक लगी हुई है ब्रश में और डस्ट पेन में स्टिक लगी हुई है। पहले आप डस्ट पेन को पकड़ सकते हो उस स्टिक को खड़े होकर के, उसके बाद में इस ब्रश का इस्तेमाल करके उस कूड़े कचरे को इस डस्ट पेन के अंदर भर सकते हो। तो इसमें झुकना नहीं पड़ता है। याद रखना है क्या, लॉबी डस्ट पैन जो है, इसमें खड़े होकर के Safai Karamchari को कूड़ा कचरा आसानी से भर सकते हैं, इसमें झुकने की ज़रूरत नहीं है। बट जो ओनली हमारा डस्ट पैन है, ये जो डस्ट पैन है, इसको बैठ या तो Safai Karamchari को नीचे बैठना होगा या फिर नीचे झुकना होगा कूड़ा कचरा भरने के लिए। चलते हैं अब नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। नेक्स्ट हो जाएगा दोस्तों हमारा टेबल डस्टर। टेबल डस्टर है क्या, ये जान लेते हैं। इसे टेबल डस्टर के नाम से जाना जाता है और इसका इस्तेमाल डस्टिंग मतलब कि धूल मिट्टी के कणों को साफ करने के लिए किया जाता है। साफ साफ दिया गया है, आप इमेज में देख सकते हो क्या है ये। इसे टेबल डस्टर बोला जाता है दोस्तों। और इसका इस्तेमाल कहाँ किया जाता है? इसका इस्तेमाल धूल मिट्टी के कणों को मतलब कि एक प्रकार से झाड़न, कपड़ों, धूल, जो हमारी धूल मिट्टी जम जाती है उन सभी को साफ करने के लिए टेबल डस्टर का इस्तेमाल किया जाता है। इसे आप डस्टर के नाम से भी पुकार सकते हैं, या तो टेबल डस्टर बोल सकते हो या फिर डस्टर भी इसे बोला जा सकता है। और इसका इस्तेमाल धूल मिट्टी के जो भी हल्के कण होते हैं उनको साफ करने के लिए किया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल आ जाता है दोस्तों हमारा microfibre cloth duster. Most important है, पढ़ लेते हैं क्या है। ये चार रंगों में उपलब्ध होते हैं, कौन कौन से? पीला, नीला, हरा और लाल। और इसका उपयोग अलग-अलग काम के लिए किया जाता है। क्या है दोस्तों, ध्यान में रख के चलना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। माइक्रोफाइबर क्लॉथ डस्टर जो दोस्तों आपको इमेज में दिखाई दे रहा होगा, ये आपके चार कलर में उपलब्ध होते हैं। कौन कौन से? एक तो हो गया हमारा पीला, नीला, लाल और हरा। और इनका जो काम होता है, इन चारों का काम अलग-अलग अलग-अलग जगह पर इनका काम किया जाता है। कौन-कौन सी जगह पर किस डस्टर का इस्तेमाल, कौन से माइक्रोफाइबर का इस्तेमाल किसके लिए किया जाएगा, ये हम आपको आगे बताएंगे। चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट आ जाता है, सबसे पहला हमारा आता है ब्लू माइक्रोफाइबर क्लॉथ डस्टर। आपको इमेज में दिख रहा है, इसका इस्तेमाल कहाँ करेंगे दिखा देता है, बता देते हैं। देखो, नीले माइक्रोफाइबर क्लॉथ डस्टर का इस्तेमाल दीवारों की सफाई के लिए और डस्टिंग करने के लिए किया जाता है। याद रखना है, जो हमारे माइक्रोफाइबर क्लॉथ डस्टर हैं ये चार प्रकार के होते हैं। कितने? चार प्रकार के होते हैं। और हर हर माइक्रोफाइबर क्लॉथ डस्टर का इस्तेमाल अलग-अलग काम के लिए किया जाता है। जैसे कि नीले माइक्रोफाइबर क्लॉथ डस्टर का इस्तेमाल किसके लिए है? इसका इस्तेमाल दीवारों की सफाई और डस्टिंग करने के लिए किया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हो जाएगा दोस्तों हमारा येलो। येलो मतलब कि पीला माइक्रोफाइबर क्लॉथ डस्टर। देखते हैं, पीले माइक्रोफाइबर क्लॉथ डस्टर का इस्तेमाल गिलास, शीशा, कांच आदि से बनी वस्तुओं को साफ करने के लिए किया जाता है। किसमें? याद रखना है, जो हमारा पीला पीले कलर का माइक्रोफाइबर क्लॉथ डस्टर है उसका इस्तेमाल जितनी भी वस्तुएं कांच से बनी हुई होती हैं उन सभी को साफ करने के लिए पीले माइक्रोफाइबर मतलब कि येलो माइक्रोफाइबर क्लॉथ डस्टर का इस्तेमाल किया जा सकता है। जैसे मान लीजिए एलईडी टीवी हो गया, उसकी स्क्रीन होती है, उसकी स्क्रीन को भी हम इससे येलो माइक्रोफाइबर क्लॉथ डस्टर से साफ़ कर सकते हैं। मिरर हो गया, कांच, खिड़की, इन सभी इन सभी को किससे साफ़ किया जाएगा? येलो कलर के माइक्रोफाइबर क्लॉथ डस्टर से इनको साफ़ किया जाएगा। याद में रखना है, येलो कलर माइक्रो क्लॉथ डस्टर जो ये कि गिलास से बनी, गिलास, कांच, शीशा, इन सभी की वस्तुओं को साफ करने के लिए होता है। देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा red microfibre cloth duster, most important है ये भी। किसका, कौन सा? रेड मतलब कि लाल माइक्रोफाइबर क्लॉथ डस्टर का इस्तेमाल टॉयलेट सीट को साफ करने के लिए किया जाता है। ध्यान में रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है दोस्तों, ये सफाई कर्मचारी वाले स्टूडेंट से ट्रेड टेस्ट में हंड्रेड वन परसेंट पूछा जाता है, याद में रखना है। कौन सा? जो हमारा लाल कलर का माइक्रोफाइबर क्लॉथ डस्टर होता है उसका इस्तेमाल टॉयलेट सीट को साफ करने के लिए किया जाता है, याद में रखना है। नीला माइक्रोफाइबर क्लॉथ डस्टर दीवारों को साफ करने के लिए है। पीला माइक्रोफाइबर क्लॉथ डस्टर कांच से बनी हुई वस्तुएं जैसे कांच, शीशा, खिड़की, इन सभी को साफ करने के लिए हो गया। अब आता है लाल माइक्रोफाइबर। लाल माइक्रोफाइबर डस्टर जो हमारा, इसका इस्तेमाल टॉयलेट सीट को साफ करने के लिए किया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हमारा ग्रीन माइक्रोफाइबर क्लॉथ डस्टर, मतलब कि हरे कलर का जो माइक्रोफाइबर क्लॉथ डस्टर है इसका इस्तेमाल कहाँ करेंगे? तो आप देख सकते हो हरे रंग के माइक्रोफाइबर क्लॉथ डस्टर का इस्तेमाल फर्नीचर की पॉलिश करने के लिए किया जाता है। किसमें? फर्नीचर की पॉलिश करने के लिए हरे कलर के माइक्रोफाइबर क्लॉथ डस्टर का इस्तेमाल किया जाता है। तो, तो दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये चार प्रकार के होते हैं, सॉरी चार पर चार प्रकार के माइक्रोफाइबर क्लॉथ डस्टर हैं। चारों प्रकार के बारे में मैंने आपको बता दिया है। ब्लू वाला दीवार की साफ सफाई के लिए होता है, येलो वाला कांच खिड़कियों के लिए होता है, रेड वाला टॉयलेट सीट को साफ करने के लिए हो, हो जाएगा, और जो हमारा ग्रीन क्लॉथ डस्टर है, माइक्रोफाइबर क्लॉथ डस्टर है, यह हमारा फर्नीचर की पॉलिश करने के लिए इसको, इसका उपयोग किया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट। दोस्तों जो ये स्टूडेंट अभी हमारे यूट्यूब चैनल education person पर अभी नए आए हैं, वो सब स्टूडेंट इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा लें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को मिलता रहे। तो देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल क्या है दोस्तों? नेक्स्ट टूल है हमारा सॉफ्ट स्ट्रॉ ब्रूम, मतलब कि शीतल पुआल झाड़ू। ये शीतल पुआल झाड़ू होती क्या है, आपको इमेज में दिख रहा होगा। ये शीतल पुआल झाड़ू, इसका इस्तेमाल बहुत ही कम लोग करते हैं, इसके बारे में अधिकतर जानकारी स्टूडेंट्स को नहीं होगी, तो मैं आज की इस वीडियो में इसकी जानकारी भी आपको दे देता हूं। देखते हैं, ये झाड़ू पुआल घास से बनाई जाती है। किससे बनाई जाती है? एक पुआल नाम की घास होती है, उससे इस झाड़ू को बनाया जाता है और इस झाड़ू को शीतल पुआल झाड़ू के नाम से जाना जाता है। क्या है? इसे जो बनाया जाता है पुआल घास से इस झाड़ू को बनाया जाता है और इस झाड़ू को हम शीतल पुआल झाड़ू या फिर सॉफ्ट स्ट्रॉ ब्रूम के नाम से जानते हैं। इस झाड़ू का उपयोग फर्श एवं खुले स्थानों की साफ सफाई करने के लिए हम कर सकते हैं। इसका कोई भी एक परफेक्ट स्थान नहीं है कि हम यहीं पर इसका इस्तेमाल करेंगे। इसका इस्तेमाल हम फर्श पर भी कर सकते हैं और छोटी मोटी खुली जगह है वहाँ पर भी इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं। देखते हैं नेक्स्ट टूल।
नेक्स्ट टूल क्या है दोस्तों? नेक्स्ट टूल आ जाएगा कोकोनट ब्रूम, मतलब कि नारियल झाड़ू। इस झाड़ू को नारियल झाड़ू के नाम से जाना जाता है और नारियल झाड़ू का उपयोग कठोर सतह की सफाई करने के लिए किया जाता है। कठोर सतह जैसे कि हमारे मान लीजिए मैदान, खुले मैदान हो गए, सड़क हो गई, सड़क हो गई, रोड्स हो गए, जो भी रोड हो गए हमारे, इसी जो हमारी कठोर जगह होती हैं उनको साफ सफाई करने के लिए किसका इस्तेमाल होता है? कोकोनट ब्रूम मतलब नारियल झाड़ू का इस्तेमाल हम कठोर सतह पर साफ सफाई करने के लिए करते हैं। याद में रखना, इस झाड़ू से रिलेटेड क्वेश्चन आपको हंड्रेड वन परसेंट आपसे ट्रेड टेस्ट में पूछा जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल आएगा दोस्तों हमारा कोकोनट बम्बू ब्रूम, मतलब कि नारियल बांस झाड़ू। सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट झाड़ू है ये सफाई कर्मचारी वाले स्टूडेंट के लिए। कौन सी? Bamboo broom, sorry coconut bamboo broom, जो कि नारियल बांस झाड़ू होती है, ये सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट है। इसके बारे में इसमें मैं आपको बता दूं, ये जो झाड़ू है इससे ही आपको साफ सफाई करवा के देखा जाएगा, इसको पकड़ने का तरीका आपका देखा जाएगा, इसको यूज करने का तरीका आपके ट्रेड टेस्ट में देखा जाएगा, किस प्रकार से इसको यूज करते हो, किस प्रकार से आप पकड़ते हो, किस प्रकार से इससे आप झाड़ू लगाते हो, साफ सफाई करते हो और कौन सी जगह पर इसका इस्तेमाल करते हो, ये सभी ट्रेड टेस्ट में इसका इस्तेमाल आपसे करवाया जाएगा। तो मैं आपको बता देता हूँ, नारियल बांस झाड़ू का उपयोग कठोर सतह पर किया जाता है, जैसे खुले मैदान, रोड, सड़क इत्यादि जो भी हमारी कठोर सतह होती है, इन जगहों पर इस झाड़ू का इस्तेमाल किया जाएगा। कौन सी? नारियल बांस झाड़ू जो होती है, इसका इस्तेमाल कठोर जगह पर किया जाता है। अब बात कर लेते हैं इसके पकड़ने के तरीके की। तो देख सकते हो आप कोकोनट बम्बू ब्रूम पकड़ने का सही तरीका। जो हमारी झाड़ू है इसको पकड़ने का सही तरीका क्या होगा, तो कैसे पकड़ा जाएगा मैं आपको बता दूं कैसे पकड़ा जाएगा। जो आपका राइट हैंड होगा, राइट हैंड आपको सबसे ऊपर से पकड़ना है। क्या है? ये हो गया राइट हैंड। राइट हैंड को आपको ऊपर से पकड़ना है और लेफ्ट हैंड आपको, जो हमारा लेफ्ट हैंड है उसको बीच में आपको पकड़ना है इस तरीके से, जो आपको साफ साफ दिखाई दिया है इमेज में, इस पर, इस प्रकार से झाड़ू को आपको पकड़ना है। वहाँ पर झाड़ू पकड़ने का भी तरीका आपसे देखा जाएगा। वो आपसे बोलेंगे कि इस बांस झाड़ू को उठाइए, वो आपसे ये नहीं बोलेंगे कि इसका तरीका बताइए कैसे पकड़ना है, सिर्फ वो आपसे बोलेंगे ट्रेड टेस्ट में बांस झाड़ू को उठाइए और इसका उपयोग करके हमें दिखाइए। तो आपको पकड़ने का सही तरीका आना चाहिए। जिस प्रकार से फोटो में आप देख सकते हो कैसे पकड़ रखा है झाड़ू को, इस प्रकार से आपको झाड़ू को पकड़ना है और फिर आपको झाड़ू इस्तेमाल करनी है। कहाँ पर? इसको फर्श, फर्श पर इस्तेमाल वहाँ पर नहीं करना है। वो आपको बोलेंगे झाड़ू को इस्तेमाल करके दिखाओ, तो फर्श पर नहीं करना है, आपको दूर जाना है। मान लीजिए आपको फर्श पर खड़ा कर रखा है तो आपको फर्श से नीचे उतर के कठोर सतह, कहाँ पर? कठोर, कठोर सतह पर इसका इस्तेमाल करके दिखाना है, तभी आपको ट्रेड टेस्ट में पास किया जाएगा। ये आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो आपके ट्रेड टेस्ट में अधिकतर लोग यहाँ पर फेल हो जाते हैं। देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल आता है दोस्तों हमारा सॉफ्ट फ्लावर ब्रूम, मतलब फूल झाड़ू। इस झाड़ू को मुलायम झाड़ू या फिर फूल झाड़ू के नाम से जाना जाता है और फूल झाड़ू का इस्तेमाल फर्श एवं चिकनी सतह को साफ करने के लिए किया जाता है। आपको इमेज में दिखाई दे रहा है ये कौन सी झाड़ू है, इसे फूल झाड़ू के नाम से जाना जाता है और इसका इस्तेमाल कहाँ किया जाता है, इसका इस्तेमाल मोस्ट ऑफ फर्श या फिर जितनी भी चिकनी जितनी भी चिकनी सतह हैं वहाँ पर इस झाड़ू का इस्तेमाल किया जाएगा। इसका इस्तेमाल कठोर सतह पर गलती से भी आप नहीं करना है, वरना ट्रेड टेस्ट में आपको फेल कर दिया जाएगा। याद रखना है, फूल झाड़ू का इस्तेमाल चिकनी सतह या फिर फर्श पर इसका इस्तेमाल करना होगा। देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल है दोस्तों हमारा सॉफ्ट प्लास्टिक ब्रूम। कौन सा? सॉफ्ट प्लास्टिक ब्रूम। जो हमारी सॉफ्ट, एक तो थी फूल झाड़ू, फूल कौन सी फूल झाड़ू थी, एक हो गई हमारी सॉफ्ट प्लास्टिक ब्रूम। दोनों झाड़ू में फ़र्क कुछ नहीं है, बस इतना है ये जो होती है ये प्लास्टिक में अवेलेबल होती है, बट सॉफ्ट ये भी होती है। इसका भी इस्तेमाल कहाँ पर किया जाएगा, इसका भी इस्तेमाल हम फर्श और चिकनी सतह पर ही करते हैं। फूल झाड़ू का इस्तेमाल और सॉफ्ट प्लास्टिक झाड़ू का इस्तेमाल, जो हमारी सॉफ्ट प्लास्टिक ब्रूम होती है, इन दोनों का ही इस्तेमाल फर्श और चिकनी सतह पर किया जाता है। याद रखना है, फूल झाड़ू का इस्तेमाल और सॉफ्ट प्लास्टिक ब्रूम इस्तेमाल, फूल इसका इस्तेमाल, दोनों झाड़ुओं का इस्तेमाल फर्श और चिकनी सतह के लिए ही किया जाएगा, ना कि इनका इस्तेमाल कठोर सतह पर गलती से भी आपको नहीं करना है। देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट टूल हो जाएगा दोस्तों हमारा कौन सा, housekeeping blue hand gloves, sorry इससे पहले आ जाएगा हमारा hard plastic broom. Hard plastic broom क्या है दोस्तों, हार्ड प्लास्टिक ब्रूम के बारे में जान लेते हैं। आपको फोटो में तो दिखाई दे रहा होगा हार्ड प्लास्टिक ब्रूम होता क्या है, देख सकते हो। तो दोस्तों जान लेते हैं इसके बारे में। यह झाड़ू प्लास्टिक से बनी एक कठोर प्लास्टिक झाड़ू है और इसका इस्तेमाल सभी कट सभी बाथरूम एवं टॉयलेट आदि के फर्श आदि को साफ सफाई करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। क्या दोस्तों, ये जो झाड़ू है हमारी, ये प्लास्टिक से बनी हुई होती है, बट ये हार्ड प्लास्टिक से बनी हुई होती है। जो इसकी ये तीलियां हैं ये थोड़ी हार्ड होती हैं और इनका इस्तेमाल जो किया जाता है बाथरूम और टॉयलेट को फर्श को साफ करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। याद रखना है, हार्ड प्लास्टिक ब्रूम जो हमारी कठोर प्लास्टिक की झाड़ू होती है, इसका इस्तेमाल टॉयलेट और बाथरूम के फर्श की साफ सफाई करने के लिए इसका इस्तेमाल हम करते हैं। देखते हैं नेक्स्ट टूल।
नेक्स्ट टूल आता है दोस्तों हमारा house keeping blue hand gloves. क्या? ब्लू हैंड ग्लव्स। इसका इस्तेमाल कहाँ किया जाएगा? देख सकते हैं, नीले दस्ताने का इस्तेमाल फर्श की सफाई के लिए किया जाता है। याद रखना दोस्तों, ग्लव्स भी मोस्ट इंपोर्टेंट है ये आपके ट्रेड टेस्ट के लिए। जो हमारे नीले कलर के दस्ताने होते हैं, ब्लू हैंड ग्लव्स होते हैं, इनका इस्तेमाल कहाँ किया जाएगा? तो इनका इस्तेमाल जब हम फर्श की पोछा या साफ सफाई करेंगे तो उनका इस्तेमाल हम ब्लू हैंड ग्लव्स का इस्तेमाल फर्श की सफाई के लिए करते हैं। देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल आ जाएगा दोस्तों हमारा रेड हैंड ग्लव्स। कौन सा? रेड कलर के hand glove. Blue hand gloves का इस्तेमाल तो आप फर्श की सफाई के लिए करते थे। अब देख लेते हैं रेड हैंड ग्लव्स। लाल दस्ताने का इस्तेमाल टॉयलेट सीट, याद रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट है, किसके लिए? टॉयलेट सीट की साफ सफाई करने के लिए हम लाल कलर के दस्ताने का इस्तेमाल करते हैं। रेड कलर के जो ग्लव्स होते हैं उनका इस्तेमाल टॉयलेट सीट को या फिर टॉयलेट की साफ सफाई करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, याद में रखना है। Blue hand gloves floors cleaning, red hand gloves bathroom या फिर टॉयलेट या फिर टॉयलेट सीट की क्लीनिंग के लिए इस्तेमाल में लाए जाते हैं। देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल आता है दोस्तों हमारा स्क्रबर, हैंड स्क्रबर। ये है क्या चीज़, इसे जान लेते हैं। इसका इस्तेमाल फ्लोर या दीवार की स्क्रबिंग मतलब कि घिसाई दाग धब्बों को फ्लोर या दीवार से हटाने के लिए किया जाता है। आप फोटो में देख सकते हो, जब भी हमारे फर्श पर, जैसे मान लीजिए ये हमारा फर्श है, इसमें कोई दाग धब्बा लग जाता है, तब हम स्क्रबर, इसको स्क्रबर बोला जाता है, ये जो आपके सामने रखे हुए हैं ये स्क्रबर हैं, हैंड स्क्रबर। तब इन दाग धब्बों को छुड़ाने के लिए हम स्क्रबर का इस्तेमाल करते हैं। मान लीजिए किसी टाइल्स पर, दीवार पर दाग धब्बे लग जाते हैं, तब हम हैंड स्क्रबर का इस्तेमाल दाग धब्बों को छुड़ाने के लिए करते हैं। देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल आता है दोस्तों हमारा वॉशरूम या फिर टॉयलेट क्लीनिंग स्क्रबर। याद रखना है, वॉशरूम या टॉयलेट क्लीनिंग स्क्रबर। इसका इस्तेमाल बाथरूम और टॉयलेट सीट की दीवारों और टॉयलेट सीट की स्क्रबिंग मतलब घिसाई या फिर दाग धब्बों को हटाने के लिए किया जाता है। वह तो वैसे तो मोस्ट ऑफ इसका इस्तेमाल कहाँ किया जाएगा, जो आपको दिखाई दे रहा है ये हमारे टॉयलेट क्लीनिंग स्क्रबर है। इसका इस्तेमाल वैसे तो टॉयलेट सीट को साफ़ करने के लिए किया जाता है, बट साथ में हम इसका इस्तेमाल बाथरूम और टॉयलेट की दीवारों पर जो दाग धब्बे लग जाते हैं उनको हटाने के लिए भी हम टॉयलेट वॉशरूम स्क्रबर का इस्तेमाल कर सकते हैं। देख सकते हो आप, हैंड स्क्रबर का इस्तेमाल आपको टॉयलेट में नहीं करना है। टॉयलेट का जो स्क्रबर होता है वो अलग होता है, वो मैंने बता दिया। ये स्क्रबर होगा आपका टॉयलेट के लिए, और जो इससे पहले जो बताया मैंने ये स्क्रबर जो ये फ्लोर या फिर दीवार के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, और इसका इस्तेमाल टॉयलेट और बाथरूम के लिए किया जाएगा, याद में रखना है। देखते हैं नेक्स्ट टूल।
नेक्स्ट टूल आता है दोस्तों हमारा गिलास स्क्रैपर, मोस्ट इंपोर्टेंट है। गिलास स्क्रैपर का इस्तेमाल शीशा और कांच से बनी सभी वस्तुओं को साफ करने के लिए किया जाता है। आप फोटो में देख सकते हो, जब भी हमें मिरर, कांच, खिड़की, शीशे से बनी जो भी वस्तुएं होती हैं, अगर उन वो गंदे हो जाते हैं तो उनको साफ करने के लिए सबसे पहले स्प्रे बोतल में कॉलिन वगैरह केमिकल लिया जाता है, उनको उसको स्प्रे किया जाता है। स्प्रे करने के बाद में उसके बाद में क्या किया जाएगा, गिलास स्क्रैपर। ये स्क्रैपर है आपके सामने, क्या ये जो दिया गया ये स्क्रैपर है। उसके बाद में उस केमिकल को स्क्रैपर से साफ किया जाता है, जिससे कि गिलास या कांच पर जो भी वस्तु हैं उन पर लगे दाग धब्बे हटाए जा सकें। देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल है दोस्तों हमारा क्लीनिंग डस्टर। इसे डस्टर भी बोल सकते हैं। देख सकते हैं क्लीनिंग डस्टर को अलग-अलग नामों से भी जाना जाता है, जैसे कि dust remover, feather duster, microfibre static duster, multi colour feather duster ETC। मतलब कि जो हमारा ये इमेज में दिया हुआ है डस्टर, इसको कई नामों से जाना जाता है। कौन-कौन से, या तो इसे क्लीनिंग डस्टर बोल सकते हो, इसे डस्ट रिमूवर भी बोल सकते हो, इसे फेदर डस्टर के नाम से भी पुकारा जा सकता है, या फिर इसे माइक्रोफाइबर स्टैटिक डस्टर, या फिर इसे मल्टी कलर फेदर डस्टर के नाम से भी इसे बोल पुकार सकते हैं, मतलब कि जान सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं इसके यूज के बारे में। क्लीनिंग डस्टर मतलब कि जो भी कुछ भी बोल लीजिए, फेदर डस्टर या डस्ट रिमूवर। क्लीनिंग डस्टर का इस्तेमाल धूल और मिट्टी के कणों को साफ करने के लिए किया जाता है। किसका, यह हमारा सामने दिया गया है क्लीनिंग डस्टर या फिर डस्ट रिमूवर। इसका इस्तेमाल धूल और मिट्टी के कणों को साफ करने के लिए किया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल आता है दोस्तों हमारा cobweb cleaning broom. Cobweb cleaning broom क्या होता है जान लेते हैं। इसे मकड़ी का जाला सफाई करने वाली झाड़ू के नाम से जाना जाता है। क्या, मकड़ी के जाले को साफ करने वाली झाड़ू के नाम से इसे जाना जाता है। और इसका इस्तेमाल दीवार के कोनों और ऊंचाई पर लगे मकड़ी के जालों को हटाने के लिए किया जाता है। दोस्तों आपके सामने दो इमेज दिखाई दे रही हैं, बट दोनों का मतलब क्या है, दोनों इमेज का मतलब एक ही है। ये जो है क्या है, ये कॉबवेब रिमूवर होती है, मतलब कि मकड़ी का जाला हटाने वाली झाड़ू होती है। ये दो शेप में आती है, एक तो एक राउंड शेप हो गई, एक आपकी इस प्रकार की है। ये दोनों इमेज आपको दिखाई दे रही हैं, बट दोनों का काम एक ही है, मकड़ी के जाले को हटाने के लिए कॉबवेब रिमूवर का इस्तेमाल किया जाता है। याद रखना है, आपके सामने कोई सी भी अगर कॉबवेब रिमूवर रखी जाती है, कंफ्यूज नहीं होना, देख सकते हो दोनों को, इनमें यही डिफरेंस है, बस इनकी बनावट में डिफरेंस है, बट काम एक ही है। मकड़ी के जाले को हटाने के लिए इनका इस्तेमाल किया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट टूल।
नेक्स्ट टूल है दोस्तों हमारा कारपेट ब्रश। कारपेट ब्रश क्या है तो जान लेते हैं। कारपेट क्लीनिंग में ब्रश का इस्तेमाल करें इस्तेमाल। यदि आप कारपेट पर पड़े दाग धब्बों को छुड़ाने में ब्रश का सॉफ्ट हाथों से इस्तेमाल करें तो इससे आपका कारपेट आसानी से साफ हो सकता है। कड़े हाथों से ब्रश चलाने से कारपेट के धागे टूट कर खराब हो सकते हैं। अब बात करते हैं ठंडे पानी का इस्तेमाल करें। जब भी आप कारपेट की साफ़ सफाई करोगे तो उसमें क्या करना है, ठंडे पानी का इस्तेमाल आपको करना है। कारपेट को साफ़ करने में हमेशा ठंडे पानी का इस्तेमाल करें, इससे कारपेट को किसी प्रकार का नुकसान नहीं होता है। ये आपका क्या है, ये आपका कारपेट हो गया, ये हो गया कारपेट ब्रश। कारपेट ब्रश से इसकी सफाई हम करते हैं कैसे, हल्के हाथों से, मतलब कि साफ साफ इसमें दिया गया है, देख सकते हो आप, सॉफ्ट हाथों से इस ब्रश का इस्तेमाल कारपेट को साफ़ करने के लिए किया जाएगा। अगर हम कड़े हाथों से इसको साफ़ करेंगे तो इसके धागे टूट जाते हैं और ये कारपेट ख़राब हो जाता है। तो ये कारपेट ब्रश का इस्तेमाल कहाँ किया जाएगा, कारपेट ब्रश का इस्तेमाल कारपेट को साफ़ करने के लिए किया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट टूल आता है दोस्तों हमारा डस्ट पैन ब्रश। क्या है, dust pan brush. Dust pan तो ये हो गया और डस्ट पैन का ब्रश हो गया दोस्तों ये। मैंने आपको डस्ट पैन के बारे में पहले भी बता दिया है, बट मैं इसमें ब्रश के बारे में बताऊंगा। तो आप जान लेते हैं, डस्ट पैन और ब्रश का संयोजन अधिकांश पेशेवरों के लिए एक प्रमुख सफाई उपकरण है और इसका उपयोग विभिन्न प्रकार के उद्योगों के साथ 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 घरों में भी किया जा सकता है। एक डस्ट पैन में छोटे या लंबे हैंडल के साथ एक फ्लैट स्कूप होता है, जिसे आप फर्श से धूल और गंदगी साफ करते समय आमतौर पर आमतौर पर एक सेट के एक सेट के रूप में ब्रश या झाड़ू के साथ ले सकते हैं। ये जो हमारे डस्ट पैन है, इसका इस्तेमाल आपको अच्छे तरीके से इसे समझा दिया गया है। जो हमारा डस्ट पैन होता है, इसका इस्तेमाल मैंने पहले भी बताया है, गंदगी या फिर धूल मिट्टी जो भी होती है फर्श पर, उसकी साफ़ सफाई को हम करते हैं तो उसकी गंदगी और धूल मिट्टी को लेने के लिए डस्ट पैन का इस्तेमाल किया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल आता है दोस्तों हमारा कौन सा, ग्राउट, ग्राउट ब्रश। ये ग्राउट ब्रश क्या होता है तो जान लेते हैं। Grout brush three in one brush होता है। आपके सामने दिख रहा है वन टू थ्री, ये थ्री इन वन ब्रश होते हैं। तो जान लेते हैं grout brush three in one grout cleaner brush या फिर toilet joint tub floor cleaning या फिर यूटिलिटी रूम के लिए बिग स्क्रबर या फिर लंग ब्रश दीवार टाइल्स रेल खिड़की के फ्रेम के लिए ली ये विशेषज्ञ हैं। स्क्रब ब्रश हैंडल के साथ सभी घरेलू जैसे shower, bathroom, kitchen, seam, floor line के लिए कठोर सफाई ब्रश है। मतलब इसका जो इस्तेमाल किया जाता है कहाँ कहाँ पर किया जाएगा, किसका, ग्राउट ब्रश का इस्तेमाल हम कहाँ कहाँ पर कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल हम ग्राउट क्लीनिंग ब्रश का इस्तेमाल tile joint, tub, floor cleaning, utility room, big scrubber, long brush, दीवार टाइल्स, रेल खिड़की और shower, bathroom, kitchen, seam floor, इन सभी पर इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं। इसीलिए इसे three in one grout brush बोला जाता है। कई जगहों पर इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं। देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल आता है दोस्तों हमारा kitchen corner brush. Kitchen corner brush क्या है तो जान लेते हैं। किचन कॉर्नर ब्रश का इस्तेमाल किचन के सभी कॉर्नर, मतलब कि सभी प्रकार के दीवार या अन्य कोने, जो दीवार होती है हमारी, इसमें कोई भी गंदगी जैसे यहाँ हो गई, ये होते हैं कॉर्नर, इसको कॉर्नर बोला जाता है। तो इसीलिए सभी प्रकार के दीवार या अन्य कोने को अच्छी तरह से सफा साफ सफाई करने के लिए उपयोग में लाया जाता है। किसका? किचन कॉर्नर ब्रश का इस्तेमाल किचन में, किचन के कॉर्नर को अच्छे तरीके से साफ सफाई करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल आता है दोस्तों हमारा hockey toilet brush. Hockey toilet brush का इस्तेमाल टॉयलेट सीट और टॉयलेट बाउल, जो हमारा टॉयलेट का कटोरा होता है जिसे हम टॉयलेट बाउल बोलते हैं, उसको साफ करने के लिए किया जाता है। कौन से? Hockey toilet brush. इसे हॉकी टॉयलेट ब्रश क्यों बोला जाता है? क्योंकि ये हॉकी की शेप में ब्रश होता है। ये ब्रश जो होता है ये हमारा इस शेप में होता है, इस टाइप से, इस टाइप से यहाँ पर इसमें कांटे लगे होते हैं, वायर लगे होते हैं साफ सफाई के लिए, तो इसीलिए इसे हॉकी शेप ब्रश बोला जाता है। आप देख सकते हो यहाँ पर ये ऐसे इस टाइप से है, इसीलिए हॉकी शेप ब्रश इसे बोला जाता है। और इसका इस्तेमाल टॉयलेट सीट के बाउल या फिर टॉयलेट सीट की साफ सफाई करने के लिए किया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल आता है दोस्तों हमारा डुअल साइड टॉयलेट ब्रश। अब ये डुअल साइड टॉयलेट ब्रश क्या है जान लेते हैं। दोनों तरफ टॉयलेट ब्रश का इस्तेमाल टॉयलेट सीट और बाउल टॉयलेट कटोरे को साफ करने के लिए किया जाता है। हॉकी टॉयलेट ब्रश की ब्रश की अपेक्षा इस ब्रश में दोनों तरफ वायर मतलब कि तार लगे होते हैं, लेकिन दोनों ब्रश का कार्य एक ही है। आप साफ साफ देख सकते हो जो हमारा हॉकी टॉयलेट ब्रश है दोस्तों, इसमें सिर्फ इसमें सिर्फ क्या है, इस एक साइड में ही जो ब्रश के वायर हैं वो लगे हुए हैं, और आप जो हमारा डुअल साइड वाला टॉयलेट ब्रश है इसमें दोनों तरफ वायर लगे हुए हैं। बट क्या है, दोनों का काम एक ही होता है। क्या? टॉयलेट सीट को या फिर टॉयलेट को साफ करने के लिए इनका इस्तेमाल किया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल आता है दोस्तों हमारा फ्लोर एंड वॉल ब्रश। क्या है ये? Floor and wall brush, floor और दीवार का ब्रश, इनके अलग अलग इस्तेमाल हैं। देखते हैं फ्लोर ब्रश का इस्तेमाल फ्लोर की साफ सफाई करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट हमारा वॉल ब्रश मतलब कि दीवार ब्रश, दीवार का जो ब्रश होता है, दीवार ब्रश का इस्तेमाल दीवार की साफ सफाई करने के लिए किया जाता है। आप साफ साफ देख सकते हो ये ब्रश है हमारे, ये क्या है? ये हमारे फ्लोर ब्रश और वॉल ब्रश हैं। इनका इस्तेमाल फ्लोर को साफ़ करने के लिए और वॉल मतलब कि दीवार को साफ़ सफाई करने के लिए इनका इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ पर इनमें एक स्टिक लगा दी जाती है, तब इनका इस्तेमाल दीवार को ऊंचाई तक साफ़ करने के लिए कर सकते हैं और फ्लोर की भी साफ़ सफाई करने के लिए इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं। देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल आता है दोस्तों हमारा hard floor brush. Hard floor brush क्या होता है? इस ब्रश का इस्तेमाल बड़े-बड़े फ्लोर, फर्श आदि की सफाई करने के लिए किया जाता है। अगर हम किसी छोटे फर्श या रूम की सफाई करते हैं तो वहाँ पर हम फूल झाड़ू का उपयोग कर सकते हैं, लेकिन जब बात बड़े फ्लोर या फर्श को साफ़ करने की आती है तब फ्लोर ब्रश का ही इस्तेमाल सबसे उपयोग माना जाता है। सही बात है दोस्तों, आप समझ सकते हो। अगर हम किसी रूम की सफाई करते हैं, ये मैंने आपको पहले भी बताया था अभी पहले, तो हम किसका फूल झाड़ू का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर बात आ जाए किसी फ्लोर को साफ़ करने की, फ्लोर तो बड़े होते हैं, तब उस टाइम पर सफाई के लिए क्या होता है, जो हमारे फ्लोर ब्रश होते हैं उनका इस्तेमाल किया जाता है। या तो ड्राई डस्ट वो सॉरी फ्लोर ब्रश होते हैं, इनका इस्तेमाल हम फ्लोर के लिए करते हैं। अगर छोटा रूम है, छोटे रूम में हम सिर्फ फूल झाड़ू का इस्तेमाल कर सकते हैं और फ्लोर के लिए फ्लोर ब्रश का ही इस्तेमाल करते हैं, जिससे कि काम जल्दी से ख़त्म हो सके और समय के भी बचत इससे हो जाती है। देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट टूल है दोस्तों हमारा metal wire floor scrubbing brush. ये है क्या? Metal wire floor scrub scrubbing brush का इस्तेमाल किसी भी फर्श को स्क्रब मतलब घिसने के लिए मशीन में इसका इस्तेमाल किया जाता है। कोई भी फर्श है, अगर हमें उसको स्क्रबिंग मतलब घिसाई करनी है, तब उस समय मशीन में इसका इस्तेमाल किया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल आता है दोस्तों हमारा Indian toilet seat. Indian toilet seat के बारे में तो सभी स्टूडेंट्स को पता होगा। तो दोस्तों जान लेते हैं इंडियन टॉयलेट सीट के बारे में। तो इसके बारे में क्या है, पूरी इन्फॉर्मेशन दी हुई है, जो भी जिसके इम्पोर्टेंट फैक्ट है। <coughs> भारत में सबसे ज़्यादा इंडियन टॉयलेट सीट का उपयोग किया जाता है। इसका उपयोग करते समय व्यक्ति अपने पैरों के सहारे बैठकर त्याग, मल त्याग करता है। मल त्याग मतलब कि लैटरिन या फिर पॉटी बोल सकते हो, करता है। इस प्रकार की व्यवस्था को स्क्वेटिंग पोजीशन कहते हैं। ऐसा माना जाता है कि जिस तरह से हम इंडियन टॉयलेट सीट में बैठते हैं, इस स्थिति में रक्त परिसंचरण अच्छी तरह से होता है और आपके हाथों और पैरों को व्यायाम करने में भी आपको मदद मिलती है। तो साफ-साफ बताया गया है टॉयलेट सीट के बारे में। आपको जो भी मोस्ट इम्पोर्टेंट इसके फैक्ट थे वो हमने आपको इसमें बताए हैं। इसका इस्तेमाल किसके लिए किया जाता है वो तो आपको सभी को पता ही है। और सबसे बेस्ट टॉयलेट सीट कौन सी है, इंडियन टॉयलेट सीट या फिर वेस्टर्न टॉयलेट सीट, ये आप मुझे कमेंट में जल्दी बताओ। देखते हैं नेक्स्ट टूल।
नेक्स्ट टूल आता है दोस्तों मेंस यूरिनल पॉट या फिर men's urinal toilet seat. Men's urinal pot या फिर मेंस यूरिनल टॉयलेट सीट का इस्तेमाल यूरिनल मतलब कि मूत्रालय का मूत्रालय का उपयोग पुरुष मूत्र विसर्जन के लिए करता है। इसका इस्तेमाल किसके लिए किया जाता है? इसका इस्तेमाल पुरुष मूत्र विसर्जन के लिए करते हैं। देखते हैं नेक्स्ट टूल है दोस्तों हमारा वेस्टर्न या फिर इंग्लिश टॉयलेट सीट। ये वैसे तो इसे वेस्टर्न शैली के अंतर्गत आती है, ये टॉयलेट सीट जो है वेस्टर्न शैली के अंतर्गत आती है, बट कुछ लोग इसे इंग्लिश टॉयलेट सीट भी बोल देते हैं। तो जान लेते हैं पश्चिमी सभ्यता। पश्चिमी सभ्यता देख लो, मैंने बताया था वेस्टर्न शैली आपको साफ साफ दे दिया गया है। पश्चिमी सभ्यता के टॉयलेट सीट शौच क्रिया का, शौच क्रिया करने का ऐसा स्थान है जहां पर आप आसानी के साथ अपने कूल्हों की सहायता से बैठकर मल त्याग कर सकते हैं। वेस्टर्न टॉयलेट आजकल बहुत ही प्रचलित हो रहा है। इसे मुख्य रूप से ब्रिटेन में प्रारंभ किया गया था, जो पश्चिमी देश से होते हुए भारत जैसे अन्य देशों में भी इसका उपयोग किया जाने लगा है। मल त्याग करने की इस व्यवस्था को सिट डाउन पोजीशन कहा जाता है। वेस्टर्न टॉयलेट विशेष रूप से वृद्धावस्था वाले व्यक्तियों के लिए सुविधाजनक होती है। जो इसका इस्तेमाल होता है दोस्तों, जो हमारे वृद्ध बूढ़े व्यक्ति हैं या फिर विकलांग व्यक्ति हैं, उनके लिए इसका इस्तेमाल सबसे अच्छा माना गया है। जो इंडियन शैली है उसके हिसाब से इस टॉयलेट सीट को ज़्यादा मान्यता नहीं दी गई है। सबसे ज़्यादा जो मान्यता दी, दी गई है वो आपको इंडियन टॉयलेट सीट को ही दी गई है। इसको सिर्फ और सिर्फ मान्यता दी गई है तो वृद्ध व्यक्तियों के लिए और विकलांग व्यक्तियों के लिए मान्यता दी गई है। देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल है दोस्तों हमारा टॉयलेट फ्लश टैंक। क्या? Toilet flush tank. Toilet flush tank होता क्या है? टॉयलेट फ्लश टैंक का इस्तेमाल टॉयलेट में मल त्याग करने के बाद किया जाता है। टॉयलेट फ्लश टैंक में पानी भरा होता है और इसका उपयोग मल त्याग को बहाने या फिर टॉयलेट सीट को साफ करने के लिए किया जाता है। आप साफ साफ देख सकते हो और इसका इस्तेमाल भी आपको आता होगा। इसका इस्तेमाल किस लिए किया जाता है वो सभी को पता है। देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट आता है दोस्तों हमारा glass cleaner tele stick, telescope stick. ये है क्या चीज़? ग्लास क्लीनर टेलीस्कोप स्टिक का इस्तेमाल ऊंचाई पर लगे गिलास, खिड़की आदि को साफ करने के लिए किया जाता है। जो भी दोस्तों बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स होती हैं उनमें जो कांच खिड़की लगे होते हैं, इनकी साफ सफाई करने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है? टेलीस्कोप स्टिक का इस्तेमाल। इनकी साफ सफाई के जो कांच होते हैं इनकी साफ सफाई के लिए टेलीस्कोप स्टिक का ही इस्तेमाल किया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट टूल है दोस्तों हमारा हाउसकीपिंग लेदर। हाउसकीपिंग लेदर मतलब कि सीढ़ी। सीढ़ी का उपयोग ऊंचाई वाली जगह पर लगी गंद लगी हुई गंदगी आदि को साफ करने के लिए किया जाता है। सफाई के अलावा अन्य कामों में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। हाउसकीपिंग जो सफाई कर्मचारी होते हैं, अगर किसी ऊंचाई की सफाई करना चाहते हैं तब वो लेदर मतलब सीढ़ी का उपयोग कर सकते हैं, अन्यथा इसका उपयोग अन्य कामों भी, अन्य कामों के लिए भी किया जा सकता है। देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल है दोस्तों हमारा हाउसकीपिंग कैंडी बास्केट या फिर टूल बास्केट। मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये आपके लिए। किसके? जो भी सफाई कर्मचारी वाले स्टूडेंट हैं इसके बारे में उसको जानना, सफाई कर्मचारी वालों स्टूडेंट को जानना बहुत ज़रूरी है। यह मोस्ट इंपॉर्टेंट टूल है। कैंडी बास्केट या टूल उपकरण बास्केट, इसे क्लीनर बॉक्स भी कहा जाता है। मतलब कि कैंडी बास्केट जो है, जिसे हम टूल्स बोल सकते हैं, उपकरण हिंदी में बोला जाता है, इसे क्लीनर बॉक्स के नाम से भी जाना जाता है। इसका उपयोग सफाई कर्मचारी कमरे की सफाई के लिए एक कमरे से दूसरे कमरे तक की आपूर्ति के लिए किया जाता है। मतलब कि इसमें साफ-साफ बोला गया है दोस्तों, इसमें लिखने में थोड़ी गलती हो गई है। इसका मतलब है जो सफाई कर्मचारी के जितने भी सफाई कर्मचारी के केमिकल्स होते हैं, आपको दिया गया है, सफाई कर्मचारी अपने सभी उपकरण और रसायन केमिकल्स को रखने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। साफ-साफ भाषा में मैं यही बोलना चाहता हूँ, जो सफाई कर्मचारी होता है इस टूल का इस्तेमाल अपने सभी औजारों मतलब टूल्स को और हाउसकीपिंग के केमिकल्स होते हैं उनको रखने के लिए कैंडी बास्केट या फिर टूल बास्केट का इस्तेमाल करता है। देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल आता है दोस्तों हमारा जेनिटर कार ट्रॉली या फिर फ्लोर ट्रॉली। ये क्या है, इसका इस्तेमाल कहाँ किया जाता है देख लेते हैं। जब बड़ी मात्रा में आपूर्ति और वस्तुओं को ढोना या बदलना हो तो यह हैंड कैंडीज की तुलना में अधिक उपयोगी होते हैं। मैंने अभी बताया था ये क्या है, ये हमारा टूल्स रखने के लिए क्या है, बास्केट है। इसकी ही अपेक्षा में ये मैंने आपको बताया है नेक्स्ट टूल, ये जनरेटर का ट्रॉली या फिर फ्लोर ट्रॉली उसी के उपयोग में लाया जाता है, मतलब उसी तरीके से इसका इस्तेमाल भी किया जाता है। साफ साफ बोला गया है जब बड़ी मात्रा में आपूर्ति और वस्तुओं को ढोना या बदलना हो तो ये हैंड कैंडीज की तुलना में अधिक उपयोगी होते हैं। वे सफाई उपकरण, सफाई एजेंटों, लीनन छोटे टुकड़ों को कुशल हटाने और धुलाई करने के लिए आदर्श हैं। ऐसी गाड़ियां और ट्रॉलियां कार्यस्थल पर उपकरणों को छोड़ने जाने सॉरी उपकरणों को जोड़ने या उन्हें एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाने में बर्बाद होने वाले समय को समाप्त कर देते हैं। साफ साफ बोला गया है, जब मैंने अभी आपको बताई थी जो हमारी सफाई कर्मचारी की कैंडी बास्केट थी, उसका उपयोग किए किसके लिए किया जाएगा, सफाई कर्मचारी अपने सभी टूल्स और केमिकल्स को रख सकता है, बट उसमें क्या है, कुछ थोड़ा बहुत ही सामान उसमें रखा जा सकता है। अगर मान लीजिए बड़ी मात्रा में सामान हमको लेकर जाना है तो बड़ी मात्रा में सामान ले जाने के लिए जनरेटर कार्ट ट्रॉली या फिर फ्लोर ट्रॉली का ही इस्तेमाल हमको करना चाहिए। उस समय हमें कैंडी ट्रॉली या फिर टूल्स के टूल्स टेल उसका टूल्स उपकरण का इसका इस्तेमाल नहीं करना है। देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट टूल है दोस्तों हमारा mop wrinkle trolley. Mop wrinkle trolley क्या है? तीन बकेट मॉप रिंगल ट्रॉली गीले पोछे को हाथ से अधिक प्रयास किए बिना निचोड़े में मदद करती है। पहली बाल्टी, पहली बाल्टी मतलब जो पहली बाल्टी, इसमें तीन बाल्टी हैं, वन टू थ्री, देख सकते हो आप, तीन बाल्टियां हैं, पहली, दूसरी और तीसरी। इसमें साफ साफ बताया गया है पहली बाल्टी में डिटर्जेंट के साथ पानी होता है जिसमें पोछा डुबोया जाता है, फिर पोछे को दूसरी बाल्टी में खंगाला जाता है और फर्श पर पोछा लगाने से पहले तीसरी बाल्टी में डुबोया जाता है जिसमें कीटाणुनाशक भी हो सकता है। मतलब इसमें साफ साफ बोला गया है पहली बाल्टी में क्या होता है, पोछा लगाने के लिए पानी भरा होता है, उसके बाद में इसमें पोछा डुबाया जाता है, पोछा डुबाने के बाद दूसरी बाल्टी में इसको डुबाया जाएगा, ड्रेन किया जाएगा, और तीसरी बाल्टी में केमिकल्स होते हैं जो हमारे पोछा लगाने के लिए यूज किए जाते हैं। उसके बाद तीसरे बार में इसमें पोछे को डुबाया जाता है, फिर उसके बाद फर्श पर पोछा लगाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो आप समझ गए होंगे मॉप रंगल ट्रॉली का इस्तेमाल कहाँ किया जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल है दोस्तों housekeeping room attendant cart trolley. ये है क्या चीज़ जान लेते हैं। हाउसकीपिंग रूम अटेंडेंट द्वारा उनकी दैनिक सफाई गतिविधियों के लिए उपयोग किए जाने वाले सबसे महत्वपूर्ण उपकरणों में से एक है। इसे रूम अटेंडेंट की ट्रॉली, नौकरी की गाड़ी या फिर चैम्बर मेड की ट्रॉली भी कहा जाता है। यह शायद गृह व्यवस्था विभाग में उपकरण का सबसे महत्वपूर्ण टुकड़ा है। यह एक विशाल टूल बॉक्स की तरह है, एक अतिथि कक्ष की प्रभावी ढंग से सेवा करने के लिए आवश्यक सभी चीज़ों का स्टॉक। मतलब कि ये जो आपको दिया गया है इसको एक बार ध्यान से पढ़ें और समझें। जो आपकी हाउसकीपिंग रूम अटेंडेंट का ट्रॉली है उसका उपयोग कैसे किया जाता है और किस लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है दोस्तों। इसको एक बार वीडियो को पॉज करके आसानी से इसको पढ़ें और तब समझें। अब मैं समझाने के लिए इसको आपको आगे दिखाता हूँ। समझाने के लिए मैंने आपको इसमें दिखा दिया है, मैंने आपको इसके बारे में पूरी डिटेल तो दे ही दी है, बट इसको बता दूँ ये क्या है। ये है आपकी रूम अटेंडेंट कार्ट ट्रॉली। इसमें क्या क्या होता है, जब भी हम किसी भी रूम में जाते हैं, मान लीजिए आपने पैरामेडिकल स्टाफ का आ, Safai Karamchari का ट्रेड में फॉर्म अप्लाई किया हुआ है, उसमें आपको ये ट्रॉली का इस्तेमाल करना आना चाहिए। तो कैसे करना है, तो इसमें क्या क्या चीज़ें रखी जाती है इसमें साफ साफ दिया गया है। जैसे क्लीनिंग सप्लाईज यहाँ पर रखे हुए हैं, ऊपर रख सकते हो। बाथ प्रोडक्ट यहाँ रख सकते हो।
कॉफ़ी एंड हॉट कप्स ऊपर रख सकते हो। इसी प्रकार से जो इनमें, जो इस ट्रॉली में रखा जाएगा सामान वो आपको इसमें बताया गया है और वही तरीका इसमें आपको यहाँ पर भी बताया गया है क्या-क्या सामान इसमें ले जाया जा सकता है और कैसे सेवा किसी मनुष्य की की जा सकती है। तो यही इसमें बताया गया है। रूम अटेंडेंट का ट्रॉली मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको एक बार ज़रूर पढ़ लें। देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट आता है दोस्तों हमारा vacuum cleaner machine. Vacuum cleaner machine जिसे के, केवल वैक्यूम या हूवर के रूप में भी जाना जाता है, एक ऐसा उपकरण है जो फर्श, असबाब, पर्दे और अन्य सतहों की गंदगी को हटाने के लिए सक्शन, सक्शन का कारण बनता है। यह आमतौर पर विद्युत चालित होता है। दोस्तों जो हमारी ये वैक्यूम क्लीनर मशीन होती है इसका इस्तेमाल किसके लिए किया जाता है? इसका इस्तेमाल फर्श हो गया, असबाब हो गया, पर्दे हो गए, सोफ़ा, कुर्सी, मेज इत्यादि, इन सभी से धूल मिट्टी को हटाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। और यह एक विद्युत चालित मशीन होती है, मतलब कि इसको बिजली से चलाया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है मैनुअल स्वीपर। नेक्स्ट टूल क्या है? Manual sweeper. Manual sweeper machine का इस्तेमाल पार्किंग क्षेत्र की डस्ट, धूल मिट्टी आदि को साफ करने के लिए किया जाता है। याद रखना है क्या, जो हमारा मैनुअल स्वीपर है, आपको इमेज में दिख रहा है मैनुअल स्वीपर, इसका इस्तेमाल जो हमारा पार्किंग एरिया होता है उसकी डस्ट, धूल मिट्टी आदि को साफ करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल आ जाएगा दोस्तों हमारा सिंगल डिस्क फ्लोर स्क्रबर या फिर पॉलिश मशीन। इस मशीन का इस्तेमाल फ्लोर की स्क्रबिंग और फ्लोर की पॉलिश करने के लिए किया जाता है। इमेज में आप देख सकते हो और इसे पढ़ भी सकते हो। इमेज इसलिए दिया गया है जिससे कि आप मशीन की पहचान कर सकें। जब आपका ट्रेड टेस्ट होगा, हो सकता है आपके सामने मशीन रख दी जाए और आपसे पूछा जाए कि ये कौन सी मशीन है, इसीलिए नाम के साथ साथ उसका इमेज और उसका कार्य भी हमने आपको दिया है। देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल है दोस्तों हमारा floor grinder, sorry floor grinder and polish machine. क्या? फ्लोर ग्राइंडर और पॉलिश मशीन। फ्लोर ग्राइंडर और पॉलिश मशीन का उपयोग उत्पाद को प्रभावी रूप से धूल के किनारे को पॉलिश और फर्श की घिसाई के लिए उपयोग में इसे लाया जाता है। देख सकते हो फ्लोर ग्राइंडर और पॉलिश मशीन कैसी होती है और इसका उपयोग किस लिए किया जाता है, ये मैंने आपको बता दिया है। देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल आता है दोस्तों हमारा, नेक्स्ट टूल है floor auto scrubber machine. Floor auto scrubber machine का उपयोग फ्लोर की स्क्रबिंग मतलब घिसाई करने के लिए किया जाता है। मतलब कि एक प्रकार से आप मान सकते हो पत्थर कहीं भी कहीं ख़राब हो जाता है तब उस उस समय इसकी घिसाई करके इसे चिकना करने के लिए इस मशीन का इस्तेमाल हम कर सकते हैं। किसका? फ्लोर ऑटो स्क्रबर मशीन का इस्तेमाल फर्श की घिसाई करने के लिए या फिर स्क्रबिंग करने के लिए किया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल आता है दोस्तों हमारा walk behind the scrubber machine, मतलब कि वॉक बिहाइंड स्क्रबर मशीन का उपयोग फर्श की स्क्रबिंग करने के लिए किया जाता है और ये मशीन बैटरी से चलती है। याद रखना है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप फोटो देख सकते हो, जो हमारी ये मशीन होती है इसका जो वो है, मतलब ये जो मशीन होती है इसका इस्तेमाल क्या है, इसका इस्तेमाल फ्लोर की स्क्रबिंग के लिए किया जाता है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है, ये जो मशीन होती है ये बैटरी से चलती है। देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल है दोस्तों हमारा ride on machine. Ride on machine का उपयोग फर्श की स्क्रबिंग करने के लिए किया जाता है। देख सकते हो, मशीन भी देख सकते हो, काफ़ी सारी मशीनें हैं जिनका उपयोग फर्श की स्क्रबिंग, पॉलिश और घिसाई करने के लिए किया जाता है। कुछ मशीनें मैं आपको इसमें कवर करा रहा हूँ, क्या पता कौन सी मशीन आपके सामने ट्रेड टेस्ट में आपसे पूछ ली जाए। तो देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल आएगा दोस्तों हमारा ride on floor sweeper machine, मतलब कि ride on floor sweeper machine का उपयोग फर्श की धूल मिट्टी को साफ करने के लिए किया जाता है और ये मशीन बैटरी से चलती है। ध्यान में रखना है, ride on floor sweeper machine जो होती है दोस्तों, इसका इस्तेमाल किसके लिए किया जाता है? इसका इस्तेमाल फर्श से धूल मिट्टी आदि की सफाई करने के लिए किया जाता है और ये जो मशीन होती है ये मशीन बैटरी से चलती है। आप इसमें ये ब्रश देख सकते हो, ये धूल मिट्टी को साफ करते हैं और इसी में अंदर स्टॉक ये होती रहती है, इसको बाद में बाहर ले जा करके फेंक दिया जाता है। याद रखना है, ride on floor scrubber machine इसका नाम है। देखते हैं नेक्स्ट टूल। अब नेक्स्ट टूल आ जाता है दोस्तों कुछ साइन बोर्ड। जो हमारे सफाई कर्मचारी होते हैं वो कुछ साइन बोर्ड का भी इस्तेमाल करते हैं, तो हम साइन बोर्ड के बारे, बारे में भी कुछ जानकारी ले लेते हैं। तो सबसे पहला साइन बोर्ड है क्लीनिंग इन प्रोग्रेस। इस साइन बोर्ड का इस्तेमाल कब किया जाता है? तो आप साफ साफ देख सकते हो, सफाई करते वक्त इस साइन बोर्ड का इस्तेमाल कर सक करते हैं, किया जाता है। मतलब कि क्लीनिंग इन प्रोग्रेस, अगर ये साइन बोर्ड आपको कहीं पर लगा मिलता है तो वहाँ से आगे आप नहीं जाइए, इसका मतलब है कि अभी सफाई चल रही है, वहाँ पर सफाई का कार्य अभी चल रहा है। देखते हैं नेक्स्ट साइन बोर्ड। नेक्स्ट आएगा हमारा wet floor sign board. Wet floor sign board का इस्तेमाल कहाँ किया जाएगा? इस साइन बोर्ड का इस्तेमाल पोछा लगते वक्त फर्श गीला है, मतलब इसका मतलब है अभी फर्श गीला है, इसका मतलब है अभी फर्श गीला है, अभी पोछा लगाया है, उस समय इस साइन बोर्ड का इस्तेमाल किया जाता है। मतलब कि वेट फ्लोर, सावधान फर्श गीला है, आगे ना जाए, अभी फर्श गीला है, इसलिए इस साइन बोर्ड का इस्तेमाल किया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट टूल।
नेक्स्ट टूल आता है rest room closed. Rest room closed का है इस साइन बोर्ड का इस्तेमाल जब विश्राम कक्ष मतलब कि जो रेस्ट रूम होता है की साफ सफाई होती है तब इसका इस्तेमाल मतलब कि तब इस साइन बोर्ड को लगाया जाता है। आप देख सकते हो rest room closed for cleaning, ये आपको दिखाई दे रहा होगा साइन बोर्ड पर, rest room closed for cleaning मतलब कि विश्राम कक्ष सफाई के लिए अभी बंद है, इसके अंदर जाना अभी मना है, सफाई जब तक चल रही है। जब सफाई ख़त्म हो जाती है तो इन साइन बोर्ड को वहाँ से हटा दिया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट टूल है दोस्तों हमारा वर्क इन प्रोग्रेस। इस साइन बोर्ड का इस्तेमाल जब कहीं पर कार्य या फिर काम चल रहा हो तब लगाया जाता है। क्वेश्चन देख सकते हो, वर्क इन प्रोग्रेस मतलब कि सावधान रहिए, कार्य अभी प्रगति पर है। इसका मतलब होता है वर्क इन प्रोग्रेस, कार्य प्रगति पर है। देखते हैं नेक्स्ट टूल। नेक्स्ट टूल है दोस्तों हमारा नो एंट्री साइन बोर्ड। इसका इस्तेमाल कब किया जाएगा? नो एंट्री साइन बोर्ड का इस्तेमाल मतलब कि अंदर आना मना है के लिए लगाया जाता है। मान लीजिए कोई डॉक्टर्स है, कोई ऑफिस है, कोई भी अदर ऑफिस वगैरह कुछ भी है, उसके बाहर अगर no entry, no entry sign board लगाया जाता है तो आप मान लीजिए कि अभी अंदर जाने के लिए वो मना कर रहे हैं, अंदर या तो कुछ इमरजेंसी है या फिर कुछ कार्य वो कर रहे हैं, इसीलिए नो एंट्री का साइन बोर्ड लगा हुआ है। इसका मतलब होता है अंदर जाना, अंदर आना मना है। देखते हैं अगला। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में जितने भी सफाई कर्मचारी से रिलेटेड जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट टूल्स थे उन सभी टूल्स के बारे में हमने आपको इस वीडियो में अच्छे तरीके से समझाया, अच्छे तरीके से बताया। अगर अब भी आपके माइंड में इसके अलावा कोई भी किसी भी टूल्स को लेकर के क्वेश्चन बन रहा है या फिर डाउट है तो वो हमसे आप हमें कमेंट में शेयर करें या फिर हमारे टेलीग्राम ज्वाइन करके आप हमें वहाँ पर अपनी प्रॉब्लम शेयर कर सकते हैं। फुल हेल्प आपकी की जाएगी। जो भी स्टूडेंट सफाई कर्मचारी से रिलेटेड हैं वो सभी स्टूडेंट इस वीडियो को एक बार ज़रूर देखिए। मैं आप, मैं गारंटी लेता हूँ ट्रेड टेस्ट आपका बिल्कुल क्लियर होगा, बिल्कुल भी फेल आपका ट्रेड टेस्ट नहीं होने वाला है। इस वीडियो को लास्ट तक आपको एक बार ज़रूर देख लेना है। जो भी स्टूडेंट अभी हमारे चैनल पर नए आए हैं वो सभी स्टूडेंट इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा लें। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलेंगे जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में।